नमस्कार आदाब मैं हूँ प्रबीन और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक का डेली डाउंड़क शो आई ये नज़र डालते हैं आज की मुख्य सुर्क्यों पर कौलकाता युवाओ की मार्च पर पुलिस लाठी चार्ज विरोध में आज 12 गंटे का राज जीव्यापी बन किसाल आंदोलन क्रिश्री कानूनों के खिलाब महा पंचारतों का सिलसिला चारी क्रिश्री कानूनों पर पंचाब के किसानों के मन की बार हमारी चौथी और आखरी ख़बर कुरोन अपडेट देश में 24 गंटों में 9309 नए मामले अब तक 75 लाख लोगों को दी गई वैक्सिन हमारी पहली ख़बर में हम बात करेंगे कोलकाता से जहाप युवाओ और छात्र संगठनों बीवाई एफ़ाई और एसाफ़ाई ने नौकरियों की मांग को लेकर सचीवाले तक एक मार्ज निकाला जिसपर पुलिस ने बरबरता से लाटी चार्ज किया और वाटर कैनन्स चलाए लाटी चार्ज में घायलों की संख्या हजार से उपर बताई जा रही है जिन में करीब 100 लोग अस्पताल में भरती है पुलिस ने कती तोर पर मार्ज से करीब 500 लोगों गिरफतार किया मार्च कॉली स्टीट से शुरू हुआ लेकिन पुलिस ने उसे S-Planet छेतर में S-N-Banajji Mark पर रोग दिया प्रदर्शनकारियों ने जब भारी बेरिकेड हटा कर आगे बढ़ने की कोशिश की तब पुलिस ने पानी की बहुचारे की प्रदर्शनकारियों ने दावा किया कि पुलिस की कारवाई में कई लोग घायल हुए है एक पुलिस अधिकारी के घायल होने की भी खबर है घायलों में D.Y.F.I. के राज्यस अचीफ सेंदित मित्रा भी शामिल है मार्क्सवादी कौमनिश पार्टी के नेता विमान बासू ने पयान में इसे त्रिनूमल सरकार के पुलिस बलद्वारा जलिया वाला बाग जैसी इस्तिती बनाने का प्रयास कहा बाद में एक रैली में वाम दलो और कॉंग्रिस के चात्र और यूवा नेताओं ने राज सरकार के खिलाब विरोध प्रदर्शन करने का आवान किया साथी उन्होंने यह भी कहा कि बीजेपी और टीमसी दोनों पार्टिया एक जैसी हैं जब बात लोगों को परशान करने की आती है पुलिस की इस बरबर्टा के विरोध में वाम बंती दल और कॉंग्रिस ने शुक्रवार को राज जी व्यापी 12 गंटे के बंद आवान किया इससे पहले भी प्रदेश पुलिस ने मजशा शिचको, पैरा शिचको, महिलाओ के शान्तिपूर प्रदेशन पर इसी तरह की बरबरता दिखाये जाने का प्रयास किया देश बर में तीन नए विवादित क्रिश्री कानूनों के खिला प्रदेशन चारी है इस सांदोलन के समतन में अब देश के कई हिस्से, खास दोर से हरियाणा और प्रश्चिमी उत्रपदेश से महा पंचायते हो रही है इन पंचायतों में महिलाओ की जबर दस्त भागिदा लिये हरियाणा के बहादूर गड़ में आज बड़ी महा पंचायत हुई जहां सन्यूत किसान मोचा के नेताओं ने लोगों के सामने अपनी बात रखी वहाँ से देखिए हमारी ग्राउंड रिपोर्ट परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी को जे बोलना पड़ा कि इतनी जगहों पर टोल पलाजा बंद है इतनी जगह पर जो मुवाइल के टावर के किलेक्शन काटे जा रहे हैं तो अंदोलन का जो है वो गूज तो सर्क से लेकर संसर तक फैली हुई है अश्कार साथियो मैं हो मुकंद अरभी मौजूद है बहादूरगर किसान मजदूर महा पंचायत में इस यह पंचायत को पहली पंचायत ने इससे पहले कई तरह की पंचायतें बैश्चुत्र परदेश, हर्याना, पंजाब, राजस्थान और इस तरह के एक पंचायत के बिहार में भी हुई है इन पंचायतों के मांदियम से किसान आंदोलन का और मजगूत करने कोयआ है, इसमें लगातार हजारों की संख्या में भीड़ आ रही है और इस पंचायत में सामिल लोगों और सर्यीत मोजान नेताओं से समझने कोशिश करेंगे उसके आगे कि अंदोलन के रंडिती क्या है और इन पंचाय तों कहा किसान अंदोलन में क्या प्रहा पढ़ रहा है और कितनी मजगूती को प्रतान करने में कर पा रहा है उसकी क्या भूमी का है जो बाला कोट में शीद हुए से उनको शड़ांजली देने के लिए पूरे देश में मशाल जलूस गौबती मार्च करने है करोगे साभी शड़ांजली देने के लिए और सौना तारीक को पिर सर्चोटू राम का पसंद वाले दिन तिन मनाना है पूरे देश में पंचैते हो रही है यह एक सरकार को दिखाने के लिए है कि लोगों के अंदर कितना रोस है वो कहते हैं हर्याना के लोग जो है वो इस अंदोलन का समर्थन नहीं कर रहे हैं वो कह रहे हैं यह बैकाए हुए लोग हमी पक्ष के हम उनको दिखाना चाहते हैं पंचैते करके कि देखिए ये लोग जो है बैकाय हुए नहीं है ये अपने आप मर्जी से आए हुए है सारे वलंटियर है हमारी मताएं बेने भी पंचेतों में आरी है रेलियों में आरी है तो ये लोगतंतर का यही तरीका होता है अपनी बात को परदर्शन करने का जै चलता रहेगा कथ बढ़ते जाएंगे महलाएं आ रही हैं नौजवान आ रहे हैं सारे लोग छोटे छोटे दकानदार जो कनूनों दे परवावत हैं वो सारे लोग इस कठों में आएंगे क्योंकि सारे ये अंदोलन कौम का नहीं कौमांत्री बन गया है सारे देश के स्पील कोई आर्थ नहीं रहेगा ये लोगों के समझ में आगी बात ये रोटी का स्वाला है इसलिए ये कनून राद करने के बगार ये अंदोलन खत्म नहीं हो हर्याणा में हुई महा पंचायते न सिर्फ किसान बल्कि अन्य आर्थिक वर्गों के लोग भी शामिल हो रहे हैं अखिल भारती किसान सबा के हर्याणा राजयकेम उपाध्यच इंद्रजीत का कहना है कि ये पंचायते एक प्लेटफॉर्म बन रही है जहां मोदी सरकार की उन नीतियों के खिलाव एक जूटा तयार करने का मौका मिल रहे है जिन नीतियों की वज़ह से देश में कृष्री शंकर जैसे गहराता जा रहा है पंजबे भी कृषिय से जुड़े इन तीन नए कानूनों के खिला प्रदर्शन जा रही है इसके बाउजू सरकार की तरफ से संसत में इन कानूनों के समर्थन में बयान दिये जा रहे हैं आये सुनते हैं इन विवादित कानूनों पर पंजब के किसानिों के मन की बार किसानिय दोलन जो भी दिली में चल रहा है ये सरकार की नलाइकिया है सरकार को किसी भी प्रती कनून पास करना हो किसानों के प्रती जो किसानों का फैदा करने चाहते थे उसके कनून के बारे में किसानों को तो पता होना चाहिए कि हमारे लिए ये कनून पास हो रहा है पहली बात तू देश में महा मारी चल रही थी तो ये कनून लागू नहीं करना चाहिए था ये लागू कर दिया है थे मालो हमारे को ये फैदा देना चाहते किसानों को दो जो किसान बोल रहे हमें जे फैदा मंजूर नहीं है, हमें नहीं किसान चाहिए तो जिए जवर्दस्ती सरकार करी है उनके साथ इक लिए दी लिओन हम नहीं का ज़िसे मखींुleşेर निव Jong-un एक लिऀ साथी कसान पॉले समाज हम आ भईू ये जड़ा है। नहीं कि ट्रविक ब्रस्टीर Zeit कृमुवचा हैं ये तेरी समय नधार सुर्चन करें। चाहे हो शेयर चरहना दिकानदार है, चाहे रक्षा जलाओना है, उननों अट्टा साथे तो काणका अट्टर प्यकलों लेके, सट्र प्यकलों लगता है होगा, एक लें किसाना दी लड़ाई नी, आसी पूरे समाई लड़ाई लड़ाई लड़ा है क्योंके सट्टा भी उनन नहीं हाका, जिनना कसाना दी लुड़ सामराई अशी सान्नादे नाला, कशाना दी आऊर्ता आसी, इननने नाल मोटे दे मोटा जोड़के आसी जामांगे, हर ही ले जामांगे किनना सरकार साथे ते रोका लाळे, आसी उठसंगार संच हर ही ले जडिया रहें दिगांग अभी रोखननू तयारा है थाड़े बच्चे अखन गैज अशी इस करके अशी पामे हे शाड़ा दोलन किना चैर चले पामे शाल चले दो साल चले अशी हमेशा इते का रहांगी सबस्क्राइब दुखी आने दुखिया गला कर्चाना दिगां सुनगां जांदियां आप यह ताइयों आपाए है जानता बनाओने यह पर एना ने सदेना एक कोई भी फैंसला नहीं रखिया एना ने साथों पाफे पाफे हैं जड़े कुनून बारे बार बनाती। केंद्रि स्वास्ति मंत्राले द्वारा आज शुक्रवार यानि 12 फावरी को जारी आखड़ों के अनुसार देश में पिस्टे 24 गंटों में करोना के 9309 नए मामले सामरे आए हैं। इसका अलबा करोना से 87 मरीजों की मौत हुई है। साथी इसी बीच देश में करोना से परिद 15,858 मरीजों को ठीक किया गया है। और कुल एक्टिव मामलों में 6,636 मामले कम हुए हैं। देश में कुल मामलों की संक्या बढ़कर 1,088,603 हो गई है। जिनमें संक्रमर के कारण 1,55,447 मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में करोना से परिद 97,32 फिस दी यानि 1,5,89,230 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। और कुल एक्टिव मामलों की संक्या घट कर 1,24 फिस दी यानि 1,35,926 रहे गई है। स्वास समंत्राले की ताज़र जानकारी करनुसार देश में अब तक 75,5,10 लोग को कोरोना की वैक्सिन दी जा चुकी है। जिनमें से 4,87,896 लोग को वैक्सिन पिछले 24 गंटों में दी गई है। आज के डेल रॉल्डों में बस सितना है। न्यूस क्लिक के यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें। साथी देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिस वेबसाइट भी जरूर देखें। फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे हमें फॉल्लो करें। इसके लिए देखने के लिए शुक्रिया।